दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कल के डेट में tallwinlife में दो न्यू अपडेट आया है, उस अपडेट के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जब अपना आईडी को लॉगिन करेंगे तो उस टाइप से यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। अगर आपने यहाँ पर अचीव किया होगा थाईलैंड का टूर तो आपको यहाँ पर मेन पेज पर दिख जाएगा। तो ऐसे में देख लीजिएगा कि अगर आपने अचीव किया है या नहीं किया है। अगर आपने किया है तो अभी तैयारी में लग जाइए, अपना पासपोर्ट वगैरह अप्लाई कर दीजिए। आपको जो है सो कॉल आएगा या फिर अपने टॉप अपलाइन से बात कर लीजिएगा, इसके रिगार्डिंग आपको डिटेल बता दिया जाएगा। बट अभी इसमें टाइम है, ठीक है। तो आप ये देख लीजिएगा कि आप एलिजिबल हैं या नहीं है। अब चलिए अपडेट की बात करते हैं। अपडेट जो है वो है टी लाइफ का p2p के रिगार्डिंग, क्योंकि P to P T life के दौरान पहले से सुनने में आ रहा था कि बंद कर दिया जाएगा, जो कल के डेट में यहाँ पर न्यूज निकल कर सामने आएगा टी लाइफ टी कॉइन का जो है p2p सिस्टम बंद हो चुका है और स्वैपिंग सिस्टम भी बन चुका है। यहाँ पर आप जब जाएंगे तो यहाँ पर p2p करेंगे तो सबसे पहले स्वैप p2p करेंगे तो यहाँ पर भी दिया हुआ है स्वैप p2p फीचर जो डिसकंटिन्यू, यानी कि स्वैपिंग जो है अब डिसकंटिन्यू हो चुका है, अब आप स्वैप नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर p2p का जो सिस्टम है p2p ट्रांसफर, ये यहाँ पर डेट टाइम मेंशन किया हुआ है जो एक अक्टूबर के बाद जो है बंद हो जाएगा। तो ऐसे में अगर आपके पास p2p वॉलेट में पड़ा हुआ है फंड तो उसको जाकर अपने टीम में उसको सेल आउट कर दीजिए या फिर फार्मिंग लगा दीजिए, जो भी करना चाहते हैं वो एक तारीख से पहले, एक अक्टूबर 2023 से पहले कर लीजिए, अदरवाइज वो कॉइन जो है ऐसे आपका पड़ा रह जाएगा, ठीक है। तो ये एक्शन आपने खुद ले लीजिए, अपने टीम में भी शेयर कर दीजिए। अगर किसी के पास p2p में यहाँ पर फंड पड़ा हुआ है तो उस फंड को यूज कर दीजिए या सेल आउट कर दीजिए या फिर जो भी करना है स्टेकिंग वगैरह में कर लीजिए। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि आखिर सिस्टम ने ऐसा जो p2p को स्टॉप किया, क्यों स्टॉप किया? तो स्टॉप करने का सबसे बड़ा रीजन था, जो दो तीन रीजन था। सबसे पहला रीजन था कि अभी कुछ लोगों ने p2p के ऊपर जो है अपना एक ट्रेड मार्क स्टार्ट कर दिया था, ट्रेडिंग स्टार्ट कर दिया था p2p के ऊपर, कम रेट पर बाई करना और ज़्यादा रेट पर सेल करना। बल्क में जो है सो p2p के ऊपर ट्रेडिंग चल रहा था, बाकी t life coin या tallwin से उसको कोई मतलब नहीं था। मतलब कि एक इन शॉर्ट में कह सकते हैं कि p2p का एक अलग से एक ट्रेड, अलग से दुकान लगा दिया था। तो इन लोगों को यहाँ पर दुकान बंद हो गया है और वहां पर आपको यहाँ पर tallwinlife में या फिर tallwin कॉइन में आपको यहाँ पर काम करना ही पड़ेगा। दूसरा सबसे बड़ा रीजन है कि यहाँ पर p2p स्टॉप करने से होगा क्या कि अब आप किसी को ट्रांसफर करेंगे अपने डाउन में या फिर विड्रॉ करेंगे तो अब आप सिस्टम से आपको विड्रॉ करना पड़ेगा। सिस्टम से विड्रॉ करेंगे या फिर अगर आप p2p करना है तो आपको यहाँ पर Trust wallet या दूसरे एक्सचेंज, आपका lbank हो गया या फिर जो भी एक्सचेंज में लिस्टेड है, उन एक्सचेंज के थ्रू आपको वहां पर ट्रांसफर करना पड़ेगा। इससे जो है वो t life coin का यूटिलिटी बढ़ेगा और जब किसी कॉइन का यूटिलिटी बढ़ता है तो उस कॉइन का रेट जो है सो आगे चलता है। तो रेट को इंक्रीज करने के लिए इन फ्यूचर में आपको यहाँ पर p2p को क्लोज किया गया है। ये श्योर नहीं है कि हमेशा क्लोज रहेगा या फिर कुछ दिनों के बाद चालू हो जाएगा, बट अभी करंट डेट में यहाँ पर क्लोज किया गया है। अगर इन फ्यूचर में कभी p2p फिर से स्टार्ट होगा, किसी और रीजन से स्टार्ट होगा, सिस्टम के अंदर स्टार्ट होगा, तो वो मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा। लेकिन अभी तक ये जो है सो p2p स्टॉप हो चुका है। तो ऐसे में आपके पास तीन चार दिन का टाइम है, आप अपने वॉलेट में देख लीजिए, अपनी टीम से करवा लीजिए और जो भी आप p2p में अरेंज करना चाहते हैं डॉलर या t life coin को अरेंज कर लीजिए।
अब जैसा कि आपका सवाल उठता है कि सर p2p अगर करना चाहेंगे, अपने डाउनलाइन को करना चाहेंगे तो कैसे करेंगे, स्टेक करवाना चाहेंगे तो कैसे ट्रांसफर करेंगे, तो इसके लिए आप अपना जो भी एक्सचेंज है, मैं तो जनरली यूज़ करता हूँ Trust wallet, तो Trust wallet में आप जाकर ऐड कर लीजिएगा। आप T life coin को ट्रस्ट में वॉलेट में कैसे ऐड किया जाता है इसके लिए अलग से वीडियो बना है, उस वीडियो का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस वीडियो को चेक कर लीजिएगा। और T life coin अगर आपके पास पड़ा हुआ है, इसको विड्रॉ कैसे करना है वो आप जो है विड्रॉ का प्रोसेस भी देख लीजिएगा। और विड्रॉ करके आप जहां भी रखना चाहते हैं, चाहे Lbank में रखना चाहते हैं या कॉइन्स बीट में रखना चाहते हैं या फिर दूसरे किसी भी एक्सचेंज में रखना चाहते हैं तो आप वहां रख लीजिएगा, या फिर आप Trust wallet में रख लीजिएगा, ठीक है। तो Trust wallet का जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस मैंने अपने ग्रुप्स में डाला था, या फिर आप पर्सनल मैसेज करेंगे तो आप, आपको स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस भी मिल जाएगा, वहां से जाकर आप ऐड कर लीजिएगा। जब आपके पास ऐड हो जाएगा तो T life coin यहाँ पर इस टाइप आएगा। इसके बाद जब भी आप ट्रांसफर करना चाहेंगे तो सिंपल से आप जाकर यहाँ पर सेंड पे क्लिक करेंगे और जिसको भी ट्रांसफर करना है उसका T life coin का एड्रेस यहाँ पर डाल दीजिएगा और यहाँ पर T life coin को डाल दीजिएगा, ट्रांसफर कर दीजिएगा, इंस्टेंटली आपको ट्रांसफर हो जाएगा। ट्रांसफर होने के लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा आपको बीएनबी रखना पड़ेगा, क्योंकि ट्रांसफर फी या गैस फी थोड़ा बहुत आपको बीएनबी लग सकता है। तो बाइनेंस स्मार्ट चेन अपने पास रख लीजिएगा तो इंस्टेंटली आपको यहाँ पर ट्रांसफर कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। वीडियो आप अपने टीम में भी शेयर कर दीजिएगा। और जैसा डेली का हम लोग एक्टिविटी होता है, आप डेली को अपने आईडी को लॉगिन करके आपको फार्मिंग को स्टार्ट करना होता है, तभी आपको जो डेली जो 0.6% एंड 0.75% आपको डेली का मिलता रहेगा। तो ये वर्क आपको डेली करना है, जब भी आपको मिलना है वन क्लिक आपको यहाँ पर दो कर देना है। अगर दोनों फार्मिंग में स्टेकिंग किया दोनों कर दीजिएगा तो आपको यहाँ पर फार्मिंग के बदले जो आपको स्टेकिंग के बदले रिवार्ड जो है वो आपको मिलता रहेगा। दोस्तों बात रही Lbank की, तो Lbank में अगर आपने आईडी नहीं बनाया होगा तो Lbank में आईडी बना लीजिएगा। प्रीवियस में जो भी एक्सचेंज है, दो तीन एक्सचेंज में जो लॉन्च हुए थे, उन सारे दोनों एक्सचेंज से तीनों एक्सचेंज से ज़्यादा बड़ा एक्सचेंज है Lbank, तो इसको Lbank मैंने आईडी नहीं बनाया होगा तो बना लीजिएगा। केवाईसी भी कर लीजिएगा, केवाईसी करना ही कंपलसरी है तो केवाईसी जाकर कर लीजिएगा। उसके बाद जो भी आप डिपॉजिट विड्रॉ करना चाहते हैं इस एक्सचेंज के थ्रू करना चाहते हैं, इस एक्सचेंज के थ्रू कर सकते हैं। इन फ्यूचर में जो आगे एक्सचेंज है, जैसे कि आपको गेट आई वो हो गया, कू कॉइन हो गया, या फिर आपको हॉटबिट हो गया, और भी दो तीन चार एक्सचेंज में जल्द ही आने वाले हैं, तो उन सारे एक्सचेंज में अगर आपका आईडी बना होगा तो वहां से जाकर कर सकते हैं। लेकिन करंट टाइम में भी जो सबसे बेटर है वो आपका Lbank एक्सचेंज है, तो इसको आप यूज कर सकते हैं। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया, रजिस्ट्रेशन करने का लिंक जो दिया हुआ है जाकर रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। इसका एप्लीकेशन भी आता है, एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और आप यहाँ पर T life coin को ट्रेड भी कर सकते हैं, बाई सेल भी कर सकते हैं, ट्रांसफर भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं। सारा कुछ आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग कोई और क्वारी हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, या, या फिर किसी और सब्जेक्ट को वीडियो चाहते हैं तो वो भी मुझे बता सकते हैं, उसके ऊपर मैं वीडियो जल्द ही आपको अपलोड कर दूंगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो thanks, take care, bye bye, जय tallwinlife.